कई दिन से जारी विबात के बाद दुबई के JW मार्याट मार्किस होटल ने रंग महल रेस्टरॉं के शेफ अतुल कोचर की सेवाएं खत्म कर दी Micheline Star शेफ अतुल कोचर हाल ही में अपने एक बयान की वज़ा से विवादों में खिर गये थे JW Marriott Markets Hotel प्रबंधन की ओर से जारी बयान में कहा गया है कि अतुल कोचर के हालिया बयान की वज़े से रंग महल रेस्टरॉं के लिए हुआ एग्रिमेंट खत्म करने का फैसला किया गया है भारतिय मूल के मिशिलिन स्टार शेफ अतुल कोचर हाली में तब विवादों में घिर गये जब उन्होंने टीवी सीरियल क्वांटिको में अभिनेतरी प्रियंका चोपड़ा के एक संबाद पर पलटवार किया ABC के लोगप्रिये शो क्वांटिको में हिंदू राश्टरवादियों को चरमपंथी के रूप में दर्शाया गया था लेकिन इसके बाद सोचल मीडिया पर प्रियंका चोपड़ा को तीखे विरोध का सामना करना पड़ा और उन्हें माफी भी मागनी पड़ी मगर इसके बावजूद स्टार शेफ अतुल कोचर ने प्रियंका को जवाब दिया और एक बड़ी मुसीबत बुला ली उन्होंने प्रियंका के माफी नामे पर जवाब देते हुए लिखा ये जानकर दुख हुआ कि आपने 2000 साल से इसलाम से आतंकित हो रहे हिंदूओ की भावनाओ का सम्मान नहीं किया आपको शर्मानी चाहिए मगर अतुल कोचर के इस ट्वीट पर विवाद इतना बढ़ गया कि उन्हें अपना ट्वीट डिलीट करके माफी माँगनी पड़ी उन्होंने लिखा भावनाओं में बहकर रविवार को की गई एक बड़ी गलती को किसी भी तरह तरक संगत नहीं ठहराया जा सकता मैं अपनी गलती मानता हूँ कि इसलाम की शुरुआत 1400 साल पहले हुई थी और मैं दिल से माफी मांगता हूँ मैं इसलामोफोबिक नहीं हूँ मुझे अपने बयान पर काफी खेद है जिससे कई लोग आहत हुए हैं लेकिन इसके बाद भी लोगों का गुस्ता शांत नहीं हुआ सोशल मीडिया पर उनके लज़ीज वेंजनों का बॉयकॉट होने लगा यूजर्स रंग महल रेस्टरॉं का भी बॉयकॉट करने लगे और कईयों ने उनकी सेवाएं रद करने की मांगी शुरू में मैरियट मारकेस होटल ने खुद को अतुल कोचर के बयानों से अलग कर लिया लेकिन विरोध नहीं थमने पर उनकी सेवाएं खत्म करनी पड़ी बिरो रिपोर्ट गो नियूज